तो बीते एक साल में टीम इंडिया तीसरी बार फाइनल मुकाबला हार गई है। 2023 डब्ल्यूटीसी का फाइनल इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जीता कौन? ऑस्ट्रेलिया। 2023 वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जीता कौन? ऑस्ट्रेलिया। और 2024 under 19 world cup का फाइनल इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जीता कौन? ऑस्ट्रेलिया। और इन तीनों मुकाबलों में एक चीज कॉमन है, टीम इंडिया ने वन साइडेड मुकाबले हारे हैं और ऑस्ट्रेलिया ने वन साइडेड मुकाबले जीते हैं। 2023 डब्ल्यूटीसी का फाइनल टीम इंडिया 200 प्लस रन से हारी थी। 2023 वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल टीम इंडिया 6 विकेट से मुकाबला हारी थी और 2024 under 19 world cup का फाइनल टीम इंडिया 79 रन से मुकाबला हारी है। तो आखिरकार टीम इंडिया को फाइनल मुकाबलों में वन साइडेड हार क्यों मिल रही है, बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिकेट की तमाम अपडेट्स के लिए दोस्तों चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को भी लाइक जरूर करें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कल खेले गए मुकाबले की। मैदान पर क्या कुछ घटा। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीता, पहले बैटिंग करने का निर्णय लिया और बोर्ड पे लगा दिए दो सौ तिरपन रन सात विकेट के नुकसान पर 50 ओवर में। और टीम इंडिया ने ठीक ठाक गेंदबाजी की, ऐसा नहीं था कि हल्की गेंदबाजी की थी, लेकिन दो सौ तिरपन रन बोर्ड पे लगा दिए ऑस्ट्रेलिया ने सात विकेट के नुकसान पर 50 ओवर में। और इससे पहले under 19 world cup के फाइनल में 250 प्लस रन नहीं बने थे, यानी कि 250 प्लस रन नहीं बने थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने इस फाइनल मुकाबले में दो सौ तिरपन रन जड़ दिए सात विकेट के नुकसान पर 50 ओवर में। जिसके बाद जब टीम इंडिया जब रन चेस करने आई तो टीम इंडिया की शुरुआत अच्छी नहीं हुई। पहला झटका बहुत जल्दी लग गया। टीम इंडिया का जो पहला झटका था वो तीन रन पर ही लग गया था तीसरे ओवर में। लेकिन उसके बाद टीम इंडिया ने एक ठीक ठाक बैटिंग की और आदर्श सिंह और मुशीर खान के बीच में एक छोटी सी पार्टनरशिप हुई, लेकिन ये पार्टनरशिप बहुत स्लो थी दोस्तों, क्योंकि जब दूसरा विकेट गिरा तेरहवें ओवर में तब टीम इंडिया ने सिर्फ चालीस रन बनाए थे और तेरहवें ओवर में विकेट गिरा, यानी कि पूरा का पूरा जो जो पावर प्ले था वो दोनों बल्लेबाजों ने बिल्कुल ही बेकार कर दिया, यानी कि उसमें रन नहीं बनाए, बहुत स्लो बल्लेबाजी की, जिसकी वजह से एक प्रेशर भी आया टीम पर। और उसके बाद जब तीसरा विकेट गिरा पचपन रन पर टीम इंडिया का, तब सो वो सत्रहवें ओवर में गिरा था। और उसके बाद जो टीम इंडिया जो है फिर बिखरती नजर आई हमें, अड़सठ रन पर चार हो गए, सचिन दास जो है उनका विकेट गिरा बीसवें ओवर में। और बीसवें ओवर में जब टीम इंडिया का विकेट गिरा तब टीम इंडिया के अड़सठ रन थे, चौथा विकेट गिरा था अड़सठ रन पर और टीम इंडिया के सिर्फ और सिर्फ अड़सठ रन हुए थे बीसवें ओवर में। तो आप समझ सकते हैं कि टीम इंडिया कितने प्रेशर में यह मुकाबला खेल रही थी, रन बिल्कुल भी नहीं बना रही थी। और यही मेन कारण रहा कि टीम इंडिया ने जो है वो इस रन चेस को नहीं कर पाया, क्योंकि अब रन ही नहीं बनाएंगे तो कैसे चेस करेंगे। उसके बाद जब टीम इंडिया का जो है पांचवा विकेट गिरा तो वो नब्बे रन पर गिरा, पांचवा विकेट नब्बे रन पर, और उसके बाद जो है छठा विकेट जो है वो इक्यानवे पर गया। और यहीं से टीम इंडिया जो है मुकाबले से बाहर हो गई थी। जब छठा विकेट जो अविनाश के रूप में टीम इंडिया को गिरा था इक्यानवे रन पर, वहां से टीम इंडिया जो है इस मुकाबले से बाहर हो गई थी। और दोस्तों बात करेंगे आदर्श सिंह की, तो आदर्श रन आदर्श सिंह ने चालीस रन जरूर बनाए, लेकिन बहुत ही स्लो बनाए, उनका जो स्ट्राइक रेट है वो बहुत कम रहा है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे मुशीर खान की, उनके बल्ले से जो है बाईस रन जरूर निकले, लेकिन तैंतीस गेंदें खेली उन्होंने, तो बहुत ही स्लो बल्लेबाजी की।
इसके बाद दोस्तों हमारे जो स्टार बल्लेबाज थे उदय कप्तान, उन्होंने कुछ खास नहीं किया, आठ रन बनाए, अट्ठारह गेंदें ली। उसके बाद जो है सचिन दास नौ रन बनाए और उन्होंने आठ गेंदें ली। उसके बाद प्रियांशु इक्कीस गेंदें खेल के नौ रन बनाकर आउट हुए हैं। और अंत में दोस्तों जो मुरुगन अभिषेक ने बल्लेबाजी की, उन्होंने बताया है कि इस विकेट पर रन बनाए जा सकते थे और इन गेंदबाजों पर रन बनाए बनाए जा सकते थे, लेकिन टीम इंडिया जो है वो कहीं ना कहीं प्रेशर में ये मुकाबला खेल गई और ये मुकाबला हार गई और वन साइडेड मुकाबला हार गई। तो क्यों आखिरकार टीम इंडिया ये वन साइडेड मुकाबला हार गई और क्या कारण है जिसकी वजह से टीम इंडिया वन साइडेड मुकाबला हार गई? तो पांच ऐसे कारण हैं और पांचवा कारण बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं पहले कारण की। दोस्तों पहला कारण यह है कि पिच को ना समझना। टीम मैनेजमेंट, कप्तान और कोच ने पिच विकेट को नहीं समझा दोस्तों, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने इस विकेट पर चार पेसर्स खिलाए थे, टीम इंडिया ने सिर्फ और सिर्फ दो तेज गेंदबाज खिलाए थे। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ गलती हुई है टीम मैनेजमेंट से, कप्तान से और कोच से कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो तेज गेंदबाज जो हैं भारतीय टीम ने खिलाए थे और ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर चार तेज गेंदबाज खिलाए थे और उन्हीं तेज गेंदबाजों ने दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम को तहस नहस कर दिया। तो पहला दोस्तों कारण यही है कि टीम इंडिया ने विकेट को नहीं समझा और यही हुआ था दोस्तों वनडे वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल मुकाबले में। वहां भी कप्तान और कोच यानी कि रोहित शर्मा और राहुल द्रविड़ ने विकेट को जो है नहीं समझा। उनको लगा कि इस विकेट पर बॉल जो है टर्न करेगी और हम ऑस्ट्रेलिया को स्पिन जाल में फंसा लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। उस विकेट पर जो है बॉल टर्न ही नहीं हुई और हमारे रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव को कोई विकेट नहीं मिला था। ये दोनों हमारे जो स्पिन गेंदबाज हैं विकेट लेस रहे थे। तो वहां पर भी हमारे टीम ने जो है वो विकेट को नहीं समझा था, विकेट को रीड नहीं कर पाया था और यहाँ पर भी जो है विकेट को रीड नहीं किया और यही कर रहा कि ऑस्ट्रेलिया ने चार फेस के फास्ट गेंदबाज खिलाए और उन्होंने उन्होंने जो है वो काम करके भी दिखाया है। वहीं दोस्तों टीम इंडिया ने सिर्फ दो तेज गेंदबाज खिलाए, बाकी स्पिनर्स पे जो है टीम इंडिया भरोसा किया, लेकिन आज उस विकेट उस विकेट पर जो है स्पिनर कामयाब उस तरीके से नहीं हुए। दूसरा तो जो दोस्तों कारण है वो यही है, जैसे जैसा कि मैंने आपको बताया कि तेज गेंदबाज तेज गेंदबाज जो है वो ऑस्ट्रेलिया ने चार खिलाए और टीम इंडिया ने दो खिलाए और उनके स्पिनर्स ने भी विकेट लगाए, उनके जो स्पिनर्स था उसको भी दो विकेट मिले और उसको हाथों में कैच पकड़ाई है। तो ऐसा नहीं कि बहुत खतरनाक गेंदबाजी हो रही थी, अब हाथों में कैच देंगे तो फिर क्या क्या ही हो सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे हम तीसरे पॉइंट्स की, मतलब तीसरा कारण, तीसरे कारण की। तो दोस्तों तीसरा कारण ये है कि ऑस्ट्रेलिया मतलब भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के सामने पावर प्ले में रन नहीं बनाए और प्रेशर में आकर खेले हैं। पावर प्ले में दोस्तों बिल्कुल भी रन नहीं बनाए, क्योंकि जब दोस्तों दूसरा विकेट गिरा था मुशीर खान के रूप में तेरहवें ओवर में, तब टीम इंडिया के सिर्फ और सिर्फ चालीस रन थे, यानी कि तेरहवें ओवर में चालीस रन थे। पावर प्ले का बिल्कुल भी फायदा नहीं उठाया गया है और बिल्कुल भी टुक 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 करके खेला गया है, डॉट बॉल निकाली गई है, जिसकी वजह से टीम इंडिया पर प्रेशर भी बढ़ा है और फिर उसकी वजह से जो है विकेट भी गया है। और मुशीर खान को तो दोस्तों एक मौका भी मिल गया था, स्लिप में एक बहुत ही सिंपल कैच छूट गई थी।
और वो वो दोस्तों जो है, वो उस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए था मुशीर खान को, लेकिन ऐसा कुछ नहीं दिखा इस मुकाबले में। और एक और कैच छूटी थी दोस्तों तो टीम इंडिया को ऐसा नहीं है कि इसमें इस, इस मुकाबले में मतलब जो है वो मौके नहीं मिले हैं, मौके मिले बल्लेबाजों को, लेकिन उन मौक़ों का फ़ायदा नहीं उठा पाया हमारे बल्लेबाजों ने। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे चौथे कारण की। क्या चौथा कारण रहा है? तो दोस्तों चौथा जो कारण रहा है वो रहा है प्रेशर में आ जाना। हमारी टीम इंडिया, जब हमारी अगर आप टीम देखेंगे, चाहे वो वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल हो, चाहे ये under 19 world cup का फाइनल हो, टीम इंडिया ने ज़बरदस्त क्रिकेट खेला है। वनडे वर्ल्ड कप के फाइनल मुकाबले में भी टीम इंडिया ने एक भी मुकाबला नहीं हारा था फाइनल से पहले, और इस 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 इस, इस टूर्नामेंट में भी टीम इंडिया ने कोई मुकाबला नहीं हारा इससे पहले। इनफैक्ट अगर आप सेमीफाइनल देखेंगे तो टीम इंडिया के बत्तीस रन पर ही चार विकेट हो गए थे, लेकिन सचिन दास सचिन दास और उदय सहारन ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी की और इस मुकाबले को ज़बरदस्त तरीके से मुकाबला जीता। और अगर आप थोड़ा पहले जाएंगे तो डेढ़ सौ, दो सौ, सौ इस तरीके से भारतीय टीम ने मुकाबले जीते हैं, लेकिन फाइनल में आकर अगेन चोक। जो दोस्तों पांचवा जो जो कार्ड है वो है दोस्तों स्टार बन जाना, अपने आप को बहुत बड़ा समझना और फिर जो है गेम में उस तरीके से नहीं रहना। क्योंकि दोस्तों जब भी ऑस्ट्रेलिया फाइनल मुकाबले में जीती है तो एक्स्ट्रा एफर्ट लगाती है, शानदार गेंदबाजी भी करती है, उनकी फील्डिंग भी बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलती है। लेकिन टीम इंडिया जब भी फाइनल में पहुंचती है तो अगेन चोक कर जाती है। और हमने देखा है बीते एक साल में तीन बार टीम इंडिया फाइनल में पहुंची है और चोक कर गई है। लगातार पूरा टूर्नामेंट अच्छा खेलने के बाद आपने देखा किस तरीके से डब्ल्यूटीसी के फाइनल में फेवरेट कौन था, टीम इंडिया, क्योंकि टीम इंडिया ही उस तरीके से क्रिकेट खेल रही थी। लेकिन हा, लेकिन हारा कौन, टीम इंडिया, जीता कौन, ऑस्ट्रेलिया। आप देखिए वनडे वर्ल्ड कप के फाइनल में फेवरेट कौन था, टीम इंडिया। ऑस्ट्रेलिया जैसे तैसे फाइनल तक पहुंची थी। हमने देखा किसे किस तरीके से अफगानिस्तान से भी हारते हारते बची थी और उसके बाद जो है वो सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका से भी हारते हारते टीम और यहाँ आपके ऑस्ट्रेलिया बची थी। उसके बाद फाइनल में पहुंची और फाइनल में पहुंचकर टीम इंडिया को वन साइडेड मुकाबला हरा दिया। और इस मुकाबले में आपने देखा किस तरीके से जो ऑस्ट्रेलियन टीम थी वो सेमीफाइनल में लगभग चोक कर गई थी, क्योंकि पाकिस्तान ने वन सेवेंटी नाइन रन बनाए थे और एक सौ अस्सी रन का टारगेट दिया था ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन वो टारगेट चेस करने में ऑस्ट्रेलिया के दांत खट्टे हो गए थे, नौ विकेट गिर गए थे, ऑलमोस्ट पाकिस्तान जीत गया था। तो जैसे तैसे ही ऑस्ट्रेलिया जो है वो फाइनल मुकाबले में पहुंचा था। फेवरेट कौन था, टीम इंडिया, लेकिन जीता कौन, ऑस्ट्रेलिया। और जबकि टीम इंडिया फेवरेट थी, कागज पे भी है और वैसे भी है, लेकिन फाइनल में जैसे कि मैंने आपको बताया कि जाकर टीम इंडिया चोक करती है और अगेन चोक कर गई है। और बीते एक साल में तीन बार टीम इंडिया ने फाइनल मुकाबले में जाकर चोक किया है। तो दोस्तों ये पांच कारण हैं जिसकी वजह से टीम इंडिया फाइनल मुकाबले में चोक करती है और मुकाबले हारती है। आपने हमने देखा, सबने देखा किस तरीके से team India one day world cup final में फेवरेट थी और ज़बरदस्त क्रिकेट खेल रही थी, एक भी मुकाबला नहीं हारी थी और ऑस्ट्रेलिया लड़ते लगड़ते झगड़ते और गिरते पड़ते जो है वो फाइनल मुकाबले में पहुंची थी।
और उसके बाद हमने देखा क्या हुआ, फाइनल मुकाबले में वन साइडेड टीम इंडिया हार गई। डब्ल्यूटीसी का फाइनल आप ले लीजिए, टीम इंडिया फेवरेट थी और लग रहा था कि टीम इंडिया जो है वो मुकाबला जीतेगी, लेकिन वन साइडेड मुकाबला वहाँ पे 200 प्लस रन से हारा। और कल भी टीम इंडिया से वही हुआ, प्रेशर में आ गए, बल्लेबाजी नहीं की, जबकि हमारे बल्लेबाज पूरे टूर्नामेंट में ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्म करते आए, शतक शतक पे शतक लगाते आए, लेकिन जैसे ही फाइनल मुकाबले में एंट्री हुई तो टीम इंडिया प्रेशर में आ गई। और उसके बाद जो है वो क्या हुआ आप सब ने देखा, हम सबने देखा। तो कब तक दोस्तों ये फाइनल मुकाबले में जो है हमको हार मिलती रहेगी और कब तक जो हमारे जो कागज़ के शेर हैं वो फाइनल मुकाबले में ढेर होते रहेंगे और कब तक जो हमारी उम्मीदों पर पानी फिरता रहेगा। इस तरीके से दोस्तों काम चलने वाला नहीं है। ये ऑस्ट्रेलिया का भी तोड़ निकालना पड़ेगा टीम इंडिया को और फाइनल मुकाबले का भी तोड़ निकालना पड़ेगा। 2023 से हम पहले की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि उससे पहले भी हम फाइनल मुकाबले आ रहे हैं, लेकिन 2023 और 24 में यानी कि बीते एक साल में ही हम जो है वो तीन फाइनल मुकाबले हार गए। डब्ल्यूटीसी का फाइनल, वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल और, और आपका under 19 world cup का फाइनल। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि आखिरकार किस वजह से टीम इंडिया ये फाइनल मुकाबले हार रही है? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।